Hello everyone, welcome our channel Indian Ayurvedic doctor. हमारा नेक्स्ट जो चैप्टर है वो है सद्वर्त। तो शुरू करते हैं। ऋतुचर्या हो चुकी है, दिनचर्या हो चुकी है, इंट्रोडक्शन हो चुका है। उसके बाद आता है सद्वर्त। सद्वर्त में हम क्या क्या पढ़ेंगे, सद्वर्त क्या होता है, कितने प्रकार के सद्वर्त होते हैं और आचार रसायन क्या होता है, इन सब के बारे में हम पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं। सद्वर्त। सद्वर्त क्या होता है? अच्छे मनुष्य यानी कि सज्जन लोग जो होते हैं उनके द्वारा जो आचरण किया जाता है उसे क्या बोलते हैं? सद्वर्त कहते हैं। तो सज्जनों के द्वारा जो आचरण किया जाता है उसे सद्वर्त कहते हैं। सद्वर्त जो होता है अपने शरीर और आत्मा का कल्याण चाहने वाला जो मनुष्य होता है उसको सदा वचन से, मन से और कर्म से सद्वर्त का पालन करना चाहिए। ठीक है। सद्वर्त के लाभ अगर देखते हैं, इंपॉर्टेंट है सद्वर्त का लाभ। दो नंबर में क्वेश्चन आता है सद्वर्त के लाभ का। तो सद्वर्त का लाभ क्या होता है? सद्वर्त से आरोग्यता प्राप्ति होती है और हमारा इंद्रियों पर विजय प्राप्त होती है, हमें हमारी इंद्रियों पर विजय प्राप्त होती है। सद्वर्त कितने प्रकार का होता है? चार प्रकार का होता है। आहार संबंधित सद्वर्त, एक मनुष्य को आहार के लिए कौन-कौन से नियमों का पालन करना चाहिए, अपने स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए, आरोग्यता की प्राप्ति के लिए आहार के कौन-कौन से सद्वर्त का पालन करना चाहिए, वो सब आएंगे इसमें। और होता है, एक होता है व्यक्तित्व। व्यक्तित्व व्यक्तिक में क्या होता है? व्यक्तिक में आता है कि एक मनुष्य को शरीर की स्वच्छता के संबंधित में, शरीर को स्वच्छ रखने के लिए कौन-कौन से सद्वर्त का पालन करना चाहिए, उसको अपने अध्ययन के लिए कौन से सद्वर्त का पालन करना चाहिए, व्यवहार के लिए और मानसिक सद्वर्त, अपनी विचारों की शुद्धि के लिए किस प्रकार के सद्वर्त का पालन करना चाहिए, वो आता है व्यक्तिक सद्वर्त में। उसके बाद आता है सामाजिक सद्वर्त। एक मनुष्य को सोसाइटी में रहने के लिए लोगों के साथ में किस प्रकार से कम्युनिकेशन करना चाहिए वो आता है। आध्यात्मिक सद्वर्त जो आता है, ईश्वर के लिए कैसी उसकी भावना, सद्भावना होनी चाहिए, उससे संबंधित सद्वर्त जो आते हैं वो आध्यात्मिक या धार्मिक सद्वर्त में आते हैं। तो इसी के साथ हम शुरू करते हैं। हमारा पहला सद्वर्त है आहार संबंधी सद्वर्त। आहार संबंधी सद्वर्त दो तरह से होता है, क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। एक मनुष्य को आहार से संबंधित जो नियम है वो किस प्रकार करने चाहिए, आहार किस प्रकार करना चाहिए, उसे स्थान कैसा होना चाहिए, हैं, आहार करते समय क्या क्या उसे करना चाहिए, आहार के लिए मतलब कि क्या खाने में उसे पूरा खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, किस तरह से उसको आहार करना चाहिए, कौन सा क्रम होता है आहार करने का, वो सब आता है। तो एक मनुष्य क्या क्या करना चाहिए वो देखते हैं। हमेशा मनुष्य को जो आहार करना चाहिए वो स्नान करके ही आहार करना चाहिए। सबसे पहले उसे माता पिता को स्नान सॉरी आहार करवा के ही खुद खाना खाना चाहिए। पहले माता पिता को खाना खिलाओ, उसके बाद खुद खाओ। हाथ पांव अगर बाहर से आए हो तो हाथ पैर धो के खाना खाना चाहिए, किसी पात्र में खाना लेके खाना चाहिए और मंत्र उच्चारण करके पहले भोजन को सामने रखे उसको नमस्कार करते हुए मंत्र उच्चारण करते हुए खाना खाना चाहिए। छह रसों से युक्त खाना खाना चाहिए और राशि मात्रा का विचार करते हुए जो भोजन होता है उसको करना चाहिए। भोजन हमेशा पूरा नहीं करना चाहिए, पात्र में कुछ शेष छोड़ना चाहिए। लेकिन आचार्य चरक ने पांच चीज़ें बताई हैं, चार पांच चीज़ें बताई हैं जिनको पूरा खा लेना चाहिए, उनको पात्र में शेष नहीं छोड़ना चाहिए। किस किस को? दही को, लवण को, शहद को और सत्तू को आहार में कभी भी थाली जो होती है हम लेके बैठते हैं खाना खाने के लिए, उसमें शेष नहीं छोड़ते इनको। बाकी शेष छोड़ो तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इनको पूरा खाना चाहिए, फिनिश करना चाहिए। क्या नहीं करना चाहिए? बिना स्नान किए कभी खाना नहीं खाना चाहिए। माता पिता को बिना खिलाए, आचार्य अतिथियों को बिना खिलाए खाना नहीं खाना चाहिए। हाथ पांव मुख बिना धोए खाना नहीं खाना चाहिए। बिना पात्र के या गंदे पात्र में खाना खा रहे हो तो वो गलत चीज़ है। मंत्र उच्चारण नहीं किया तो वो गलत है। रात्रि में दही नहीं खाना चाहिए। अपवित्र स्थान पर बैठ के नहीं खाना चाहिए और जब मन नहीं है खाना खाने का उस समय खाना नहीं खाना चाहिए, भोजन नहीं करना चाहिए हमें। उसके बाद हम देखते हैं व्यक्तिक सद्वर्त के अंदर पहला सद्वर्त आता है शरीर से संबंधित सद्वर्त, यानी कि स्वच्छता संबंधित सद्वर्त क्या होता है। मनुष्य को प्रातःकाल दो बार स्नान करना चाहिए। क्षौर कर्म जो हमने पढ़ा था दिनचर्या के अंदर, बाल, दाढ़ी, मूछ, नख, इनको पाँच दिन के अंतराल में कटवाना चाहिए। नित्य शुद्ध वस्त्र धारण करने चाहिए। सिर के बालों में नित्य क्या करना चाहिए? कंघी करना चाहिए, उनको संवारना चाहिए। नित्य तेल से अभ्यंग करना चाहिए और धूमपान करवाना चाहिए। ये तो होता है किसी मनुष्य की स्वच्छता से संबंधित व्यक्तिक सद्वर्त। उसके बाद होता है मनुष्य को अध्ययन से संबंधित सद्वर्त क्या पालन करना चाहिए। बिना ऋतु के बिजली चमकने पर, बारिश का मौसम ही नहीं है, बिना बात ही बिजली चमक रही है, बिना कोई ऋतु ही नहीं है वो वाली, उसके बिना ही ऋतु चमक रही है, वो बिजली चमक रही है। ग्राम या नगर में आग लगी और तुम पढ़ने में लग रहे हो तो वो गलत चीज़ है। भूकंप आ रखा है और तुम अंदर बैठे बैठे पढ़ रहे हो, सलट जाओगे।
होली दिवाली के अंदर त्यौहार है, सब खुशी मना रहे हैं, तुम पढ़ रहे हो तो वो गलत चीज़ है। त्योहारों पर संध्या काल के अंदर तो बताया ही था, कल हमने पढ़ा भी था कौन कौन से कर्म संध्या काल में नहीं करने चाहिए, उनमें ये भी था कि अध्ययन नहीं करना चाहिए, गुरु के बिना अध्ययन नहीं करना चाहिए, रुक रुक कर, बलहीन, मूड नहीं है, ताकत नहीं है शरीर में, बैठे हैं किताब को सामने लेके, तो वो नहीं करना चाहिए। ऊंची नीची आवाज़ में जोर जोर से बोलते हुए नहीं पढ़ना चाहिए, इस तरह से अध्ययन नहीं करना चाहिए। व्यवहार संबंधी सद्वर्त के लिए संध्या काल में व्यवहार नहीं करना चाहिए, ये पढ़ा था हमने, क्योंकि गर्भ में विकृति आ जाती है। अपवित्र स्थान में नहीं करना चाहिए, भोजन के बाद में व्यवहार नहीं करना चाहिए, रजस्वला स्त्री से नहीं करना चाहिए, रोगी से, दूसरे की स्त्री से और अकुशल व्यक्ति से व्यवहार नहीं करना चाहिए। मानसिक सद्वर्त जो आता है वो आता है कि झूठ नहीं बोलना चाहिए, पाप नहीं करना चाहिए किसी प्रकार का, राग और द्वेष से दूर रहना चाहिए, क्रोध नहीं करना है और दूसरों को कठोर वचन नहीं बोलने चाहिए। सब प्राणियों पर दया का भाव रखना चाहिए और हमेशा प्रसन्नचित्त रहना चाहिए। तो ये थे हमारे किससे संबंधित सद्वर्त, व्यक्तिक सद्वर्त थे। उसके बाद आता है सामाजिक सद्वर्त। समाज में व्यक्ति को क्या क्या करना चाहिए? देवता, गो, गाय की, ब्राह्मण की, गुरु की, वृद्ध की, इन सब की सेवा करनी चाहिए। समय पर हित और मधुर और परिमित बोलना चाहिए। समय पर बोलो, दूसरों के लिए हितकर बोलो, मधुर बोलो और लिमिटेड बोलो। दूसरे की उन्नति है तो ईर्ष्या मत करो, प्रयत्न करो। सामूहिक निर्णय को नहीं तोड़ना चाहिए, यानी सबने एक निर्णय लिया और तुम अलग ही अपना ही निर्णय ले रहे हो, तुम अपना ही अलग ही लग रहे हो और बाकी सारे ग्रुप, सारे लोग जो होते हैं वो एक काम में लग रहे हैं, तुम अलग ही लग रहे हो, तो ये नहीं होना चाहिए। नियमों का उल्लंघन नहीं करना चाहिए। अब होता है, ये तो था सामाजिक सद्वर्त, सामाजिक सद्वर्त था ये। उसके बाद आता है आध्यात्मिक सद्वर्त। आध्यात्मिक सद्वर्त हमने क्या बोला, गुरु इन सब की पूजा करनी चाहिए, अग्नि की पूजा करनी चाहिए, यज्ञ करना चाहिए, दान धर्म पूजा करनी चाहिए और भगवान में आस्था रखनी चाहिए। क्वेश्चन आता है आचार रसायन से। नेक्स्ट है आचार रसायन, यहाँ से क्वेश्चन आता है, इंपॉर्टेंट है ये कोटेशन आपको याद होना चाहिए, एज इट इज़ क्वेश्चन आता है आचार रसायन का और बहुत बार आया है, 2017 में ही आया हुआ क्वेश्चन है ये आचार रसायन का और हर बार रिपीट होने वाला क्वेश्चन है ये, ठीक है।
देखते हैं आचार रसायन। पहले एक बार मैं इसका कोटेशन बोल देती हूँ पूरा, उसके बाद एक एक करके हम इसको समझते हैं। आचार रसायन जो होता है, सत्वादीनाम अक्रोधम निवर्तम मद्य मैथुनात् अहिंसक अनायासम प्रशांतम प्रियवादिनम जप शोच परम धीरम दान नित्य तपस्विनम देव गो ब्राह्मणाचार्य गुरुवृद्ध अर्चन रतम अनाश्यस्य परम नित्य नितन करुणवादिनम समजागरण स्वप्न नित्य क्षीर घृताशिनम देश काल प्रमाणज्ञ युक्ति ज्ञामनम अहंकृतम शस्ताचार संकीर्ण अध्यात्म प्रवीणेन्द्रिय उपातिसारम वृद्धानाम आस्तिकानाम जितात्मानाम धर्मशास्त्र परम विद्यान नरम नित्य रसायनम गुणे रते समुदिष्टे प्रयंगते यो रसायनम रसायन गुणान सर्वान यथोक्तान स समु समुष्णुते। तो ये था आचार रसायन का कोटेशन। अब एक एक करके हम इसका अर्थ समझते हैं। आचार रसायन है, इसमें है सत्यवादी नाम, मनुष्य को सत्य बोलना चाहिए, अक्रोधम क्रोध नहीं करना चाहिए, निवर्ततम मद्य मैथुनाथ मद्य और मैथुन से मनुष्य को निवृत्त रहना चाहिए, मतलब दूर रहना चाहिए। अहिंसक दूसरे प्राणियों पर हिंसा नहीं करनी चाहिए। अनायास यानी अधिक परिश्रम, क्षमता से अधिक परिश्रम नहीं करना चाहिए। प्रशांतम प्रियवादी नाम यानी कि प्रिय वचन बोलना चाहिए, प्रियवादी होना चाहिए, लोगों से मधुर बोलें। जप शोच परम धीरम, जप यानी कि जप करने वाला होना चाहिए, शोच यानी कि पवित्र होना चाहिए व्यक्ति, पवित्रता का पालन करे। धैर्य यानी धीरम यानी कि धैर्यशील होना चाहिए, उसमें धैर्य होना चाहिए। दान करने वाला और तपस्वी होना चाहिए व्यक्ति को। देवता, गो, गाय, ब्राह्मण, आचार्य और गुरु और वृद्ध, इनकी अर्चना करने वाला, इनकी पूजा करने वाला, इनका सम्मान करने वाला होना चाहिए। अनाश्य परम, अनाश्य मतलब कि हिंसक व्यक्ति, हिंसा नहीं करनी चाहिए व्यक्ति को। नित्य नित्य करुणवादी नाम, दूसरों पर दया करने वाला और करुणा वाला होना चाहिए व्यक्ति को। समजागरण, समय पर जागना, समय पर सोना और हमेशा घृत और क्षीर का अभ्यास करना चाहिए व्यक्ति को।
ठीक है। देश काल और प्रमाण, देश काल मात्रा आदि के प्रमाण को जानने वाला, प्रमाण में युक्ति को जानने वाला, अहंकृतम यानी अहंकार से रहित होना चाहिए, शस्त्राचारम सदाचार से युक्त होना चाहिए व्यक्ति को, सदाचार यानी सदव्रत का पालन करने वाला होना चाहिए, और संकीर्ण आध्यात्म प्रवणेन्द्रिय, संकीर्ण अध्यात्म प्रमाणेन्द्रिय है यानी कि इंद्रियों पर संकीर्ण मतलब कि कंट्रोल यानी कि नियंत्रण होना चाहिए, मन पर नियंत्रण होना चाहिए, आध्यात्म यानी मन पर नियंत्रण होना चाहिए। उपातिसारम, उपातिसारम वृद्ध आस्तिका नाम जितात्मा नाम, वृद्ध व्यक्ति में, आस्तिक व्यक्ति में और जितेंद्रिय व्यक्ति, इन सब का वो उपासक होना चाहिए, व्यक्ति को उपासक होना चाहिए। धर्म का, शास्त्र का, इन सब का अध्ययन करने वाला होना चाहिए। ये ये गुण जिस व्यक्ति में होते हैं, ये ये गुण जो होते हैं वो व्यक्ति में होने चाहिए। तो इन सबको क्या बोलते हैं? आचार रसायन कहते हैं। यहाँ तक आपको कोटेशन याद होना चाहिए, नित्य रसायनम, यहाँ तक याद कर लेना, लास्ट वाली लाइन छोड़ सकते हैं आप, ठीक है। तो ये था आपका सद्वृत्त। तो आज के लिए करते हैं इतना ही, बाकी पढ़ते हैं हम, बाकी नेक्स्ट क्लास में आपका स्टार्ट होगा त्रियोपस्तंभ, जिसके अंदर स्टार्ट होगा आहार। आज के लिए इतना ही, बाकी पढ़ते हैं नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए धन्यवाद।